Relative demand and relative supply. Hey guys, welcome back to our channel Economics Made Easy. So हमने अपने प्रीवियस वीडियो में क्या डिस्कस किया था कि PC by PW यानी कि relative price जब मेरा greater than relative labour requirement या फिर अपॉर्चुनिटी कॉस्ट से ग्रेटर देन होगा तब होम को क्या प्रोड्यूस करना चाहिए, लेस देन होगा तो होम को क्या प्रोड्यूस करना चाहिए, एंड अगर इक्वल्स टू हुआ तो होम को क्या प्रोड्यूस करना चाहिए। ये सब हमने डिस्कस किया था। एक छोटा सा कंसेप्ट था जो बहुत लोगों का कन्फ्यूजन रहता है हर वक्त, तो इसीलिए अब हम लोग आज की वीडियो में क्या डिस्कस करेंगे कि हम अब सिर्फ होम तक नहीं रहेंगे, अब हम होम से थोड़ा आगे बढ़ जाएंगे, इंटरनेशनल जाएंगे। तो होम से हम लोग फॉरेन तक आ गए और प्रोडक्ट हमारे वही है, चीज़ एंड वाइन दोनों ही प्रोडक्ट है हमारे, ठीक है। और लेबर रिक्वायरमेंट जो हम ए एल सी और ए एल डब्ल्यू पहले करके पकड़ते थे, ए एल सी यानी कि हमारा लेबर जो है producing cheese and A L W जो है वो हमारा लेबर प्रोड्यूसिंग वाइन, ठीक है। तो अब फॉरेन के लिए वो क्या हो जाएगा, या तो हम लोग इसको स्टार से डिनोट कर सकते हैं या फिर हम लोग ए एल सी के ऊपर एफ लगा दें, ए एल डब्ल्यू के ऊपर एफ लगा दें, ठीक है। तो ऐसे हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। तो ये हो गया फॉरेन का लेबर रिक्वायरमेंट है और ये हमारा होम का लेबर रिक्वायरमेंट है, ठीक है। और प्रोड्यूसिंग क्या कर रहे हैं, दो यूनिट्स ही प्रोड्यूस किया जा रहा है। फॉर सिंपलिसिटी हम लोग कंसिडर कर रहे हैं कि सिर्फ दो यूनिट्स प्रोड्यूस किया जा रहा है, एक है चीज़, दूसरा है वाइन, और होम और फॉरेन बस यही दो कंट्री है, ठीक है। तो अब देखो, अब एक्चुअली इस वीडियो में मैं आपको बताना क्या चाहता हूँ। इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे कि कैसे relative डिमांड और relative supply के थ्रू हम लोग जो प्राइस होता है, यानी ट्रेड के वक्त या फिर relative price जो आफ्टर ट्रेड के वक्त हम लोग क्या ट्रेड के वक्त क्या प्राइस होना चाहिए वो कैसे कंसिडर करते हैं, वो हम लोग यहाँ पे सीखेंगे, ठीक है ना। बहुत छोटा सा वीडियो होगा, ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा मैं आप लोग का। सो लेट्स बिगिन। सो सबसे पहले अगर हम लोग एक अजम्पशन लेते हैं कि A L C by A L W जो है वो लेस देन है A L C by A L W F, ठीक है ना। इसका मतलब क्या हो गया, इसका मतलब होता है कि relative labour requirement in home production, क्योंकि ये जो है होम का लेबर रिक्वायरमेंट है, ठीक है ना। तो अगर relative लेबर रिक्वायरमेंट जो है, relative यहाँ पे हम क्यों लगा रहे हैं, because देखो यहाँ पे हम लोग unit of labour required to produce cheese by unit of labour required to produce wine, इसीलिए हम लोग यहाँ पे relative लगा रहे हैं, ठीक है। तो relative जो लेबर रिक्वायरमेंट है होम प्रोडक्शन में वो देखो लेस देन है, फॉर चीज प्रोडक्शन के लिए वो लेस देन है relative labour requirement in foreign production के लिए, ठीक है ना। तो इसका मतलब क्या हो गया, अगर हम लोग चीज़ के लिए पकड़ रहे हैं एजम्पशन, अगर हम लोग ये चीज़ के लिए कर रहे हैं तो हमको चीज़ के लिए क्या पता चलता है कि जितना हमको रिलेटिवली हमको जितना अमाउंट ऑफ लेबर लग रहा है होम कंट्री में एक चीज़ को प्रोड्यूस करने में, वो लेस देन है उतना ही चीज़ को प्रोड्यूस करने में फॉरेन कंट्री से, ठीक है। इसका मतलब क्या हो गया कि डेफिनेटली होम को क्या प्रोड्यूस करना चाहिए, चीज़ ऑफ कोर्स, because यहाँ पे हम लोग को लेबर आ, कम लग रहा है मेरा, या फिर यहाँ पे हम लोग ऐसे कह सकते हैं कि लेबर की जो प्रोडक्टिविटी है वो ज़्यादा है, इसीलिए होम को जो है चीज़ प्रोड्यूस करना चाहिए, ठीक है ना। अच्छा, अब हम लोग ग्राफ में आते हैं।
तो यहाँ पे ये जो ग्राफ है, ये देखो, ये ग्राफ क्योंकि हमने पहले ये अज्यूम किया हुआ है A L C A L W less than है, तो इसलिए A L C A L W यहाँ पे है and A L C A L W F जो है वो यहाँ पर है, ठीक है। और ये जो स्टेप फंक्शन है ना, ये relative supply, और ये जो आपको दिख रहा है ना, ये आर डी आर डी करके जो है, ये है हमारा relative डिमांड। तो आर एस मतलब relative supply, आर डी मतलब relative डिमांड, ठीक है। ओके, सो अब देखो यहाँ पे, यानी कि जब ये हॉरिजॉन्टल कब होता है, स्टेप फंक्शन जो है वो सप्लाई का हॉरिजॉन्टल कब हुआ, जब P C by P W जो है वो A L C by A L W के इक्वल हो गया। हमने अपने प्रीवियस वीडियो में ये चीज़ डिस्कस किया था कि जब भी ये दोनों इक्वल होता है, इसका मतलब होम जो है वो दोनों ही प्रोड्यूस कर सकता है। इनफैक्ट उसको दोनों ही प्रोड्यूस करना भी चाहिए, चीज़ और वाइन दोनों ही उसको प्रोड्यूस करना चाहिए, और वो अपना अपने हिसाब से अपने एफिशिएंसी के अकॉर्डिंग वो जो है जितना चाहे उतना किसी एक प्रोडक्शन को बढ़ा सकता है, सप्लाई को बढ़ा सकता है, या फिर वो अपने हिसाब से सप्लाई को जो है वो चेंज कर सकता है। उसको सप्लाई देखो वेरिएबल बन सकता है, ठीक है। व्हेन जब P C W, P C by P W जो है वो equals to A L C by A L W होगा, ठीक है, तब। एंड ये वर्टिकल कब हो गया, देखो वर्टिकल वाले केस में क्या होता है एक्चुअली, इस ये जो केस है यही डिनोट करता है हमारा कि होम जो है उसको अपने कंपेरेटिव एडवांटेज वाले प्रोडक्ट को ही प्रोड्यूस करना चाहिए और फॉरेन जो है उसको अपने कंपेरेटिव एडवांटेज वाले प्रोडक्ट में ही फोकस करना चाहिए। इसका मतलब क्या हुआ, A L C by A L W तो इधर इस पॉइंट पे है, राइट। तो P C by P W हम लोग वर्टिकल एक्सिस में मेजर कर रहे हैं, ठीक है। इसका मतलब वर्टिकल, ये वर्टिकल में हम लोग जो भी पॉइंट ले, सिर्फ इसी पॉइंट को नहीं, जितने भी हम लोग यहाँ पे पॉइंट लेते हैं इसमें हमको क्या मिलेगा, P C by P W जो है greater than A L C by A L W है, ठीक है। और हम लोग प्रीवियस वीडियो में डिस्कस किए थे कि जब ये ग्रेटर देन होता है तो इसका मतलब होम को क्या प्रोड्यूस करना चाहिए, चीज प्रोड्यूस करना चाहिए। क्यों? क्यों देखो A L C by A L W का मतलब क्या हो गया, अपॉर्चुनिटी कॉस्ट या फिर relative लेबर रिक्वायरमेंट। तो हमको क्या देखने को मिल रहा है कि हमको जो चीज़ प्रोडक्शन जब हम लोग कर रहे हैं तो उसका जो प्राइस है वो ज़्यादा है opportunity cost of producing cheese से। तो डेफिनेटली होम को चीज़ प्रोड्यूस करना चाहिए बिकॉज ये उसका कंपेरेटिव एडवांटेज वाला प्रोडक्ट बन जा रहा है, ठीक है। Similarly P C by P W यहीं पे इसी वर्टिकल में देखो P C by P W जो है वो लेस देन है A L C by A L W F, ठीक है। अब इसका मतलब क्या हो गया, देखो A L C by A L W F, इसका मतलब क्या हो गया, फॉरेन को जो है वो वाइन प्रोड्यूस करना चाहिए because relative price of cheese in foreign country is less than relative labour requirement और अपॉर्चुनिटी कॉस्ट ऑफ चीज। तो डेफिनेटली जब उसको पता है कि हम वाइन को गिव अप करने के बाद भी हमको प्राइस कम मिल रहा है तो उसको वाइन में ही जाना चाहिए, चीज़ क्यों प्रोड्यूस करेगा वो, जब वो जितना गिव अप करके चीज़ को प्रोड्यूस कर रहा है उसको उतना पैसा ही नहीं मिल रहा है। अगर मैं आपसे अगर मैं वाइन दो यूनिट्स ऑफ वाइन छोड़ के दो यूनिट्स ऑफ चीज़ प्रोड्यूस कर रहा हूँ, ठीक है, और दो यूनिट्स ऑफ चीज़ का जो एक्सपेक्टेड अमाउंट मैं रखता हूँ अपने दिमाग में वो हमको नहीं मिल रहा है, तो क्या मैं उसके साथ आगे बढ़ूंगा उस प्रोडक्शन के साथ? डेफिनेटली नहीं, हम वाइन में शिफ्ट हो जाएंगे, वाइन में स्विच कर जाएंगे, ठीक है। इसीलिए होम जो है, फॉरेन जो है यहाँ पे वाइन उसको प्रोड्यूस करना चाहिए। तो ये जो वर्टिकल लाइन है, ये ये बताता है relative supply का वर्टिकल लाइन बताता है कि होम और फॉरेन दोनों को ही अपने कंपेरेटिव एडवांटेज वाले ही प्रोडक्शन को आगे बढ़ाना चाहिए, ठीक है? ना कि दोनों को प्रोड्यूस करना चाहिए दोनों ही कमोडिटी को प्रोड्यूस करना चाहिए, ठीक है? और वर्टिकल लाइन तो obviously PC by P W जो है वो equals to A L C F by A L C W के इक्वल हो जाता है। इसका मतलब यहाँ पे फॉरेन कंट्री जो है वो आ, कुछ भी प्रोड्यूस कर सकता है अपने कॉम्बिनेशन के अकॉर्डिंग, ठीक है? तो ये चीज़ को बताता है। तो this is all about relative demand and relative supply is just a small topic, तो मेरे को लगा शायद देने से शायद हेल्पफुल होगा। तो अगर कुछ भी समझ ना आए तो कमेंट सेक्शन या फिर economics Made Easy के फेसबुक पेज में जाकर कमेंट करना, मैं रिप्लाई uh, करने का कोशिश करूँगा जल्द से जल्द। और नेक्स्ट में हमारे बहुत अच्छे अच्छे वीडियोस आने वाले हैं, जैसे कि community indifference curve, trade indifference curve, terms of trade and so on, मैं तो नाम ही भूल गया। <laughs> तो उन सब के लिए वेट करो, तब तक के लिए इतना पढ़ो और अगर कुछ नहीं समझ आ रहा तो मेरे को बताओ। Thank you so much for watching this video.